अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम देखने जा रहे हैं बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चों की किताबों में Contextual Attribute, और वो एट्रीब्यूट जिसकी वजह से बच्चे किताबों से अट्रैक्ट होंगे, उनको अपना दोस्त बनाएंगे, उनके साथ अपनी लाइफ लॉन्ग बॉन्डिंग करेंगे। और ये वो ऐसी किताबें होंगी जो किताबें उनकी डेवलपमेंट में उनकी मदद करेंगी, कॉग्निटिव डेवलपमेंट में और लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट में। तो आज हमारे पास जो टॉपिक है वो है Personified Characters. तो हम ये देखेंगे कि ये Personified Characters क्या होते हैं। तो Personified Characters उन कैरेक्टर्स को कहते हैं जो बुनियादी तौर पे ह्यूमनली बिहेव कर रहे होते हैं, लेकिन वो ह्यूमन नहीं होते। और ये हम बच्चों की किताबों में इसलिए डालते हैं कि बच्चों को उसमें इंटरेस्ट डेवलप होता है और वो बहुत ही हैरानगी से उन कैरेक्टर्स को देखते हैं। क्यों इंटरेस्ट और क्यों क्यूरोसिटी डेवलप होती है बच्चों में ऐसे किरदारों को देखते हुए जो ऐसा काम कर रहे हैं जो इंसान करते हैं पर वो बुनियादी तौर पर इंसान नहीं होते? उसके लिए आपके सामने कुछ वजूहात हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि ऐसे कैरेक्टर्स को ह्यूमंस की तरह परफॉर्म करते हुए बच्चों ने पहले कभी देखा ही नहीं होता। So it is a surprising and astonishing factor for them, जिसकी वजह से उनकी क्यूरोसिटी जो है वो ट्रिगर होती है। नंबर टू, बच्चे ये देखते हैं कि वो उन जैसे नहीं हैं फिज़िकली, उनकी जो कपड़े हैं उन जैसे नहीं हैं, या अगर वो डायनासोर है तो उसकी टेल है और उनकी टेल नहीं है। सो ये अनयूजुअल एलिमेंट्स बच्चों का इंटरेस्ट जो है वो किताब और कैरेक्टर की तरफ ले जाते हैं। आ, अगली चीज़ ये आती है कि वो सर्कमस्टेंसेस और एक्टिविटीज़ जो कि बच्चे उस किताब में देख रहे होते हैं और स्टोरी बुक में चल रही होती है पेज, हर पेज के ऊपर, हर प्लॉट के ऊपर, अब वो कैरेक्टर्स में बच्चे बुनियादी तौर पे क्यूरोसिटी उनकी ट्रिगर होती है और वो जानना चाहते हैं कि ये किरदार करने क्या जा रहा है, क्या ये वो सब कुछ करने जा रहा है जैसे मैं करता हूँ, और वो उसमें एक्साइटमेंट के तौर पे उस किताब से अपनी बॉन्डिंग डेवलप कर लेते हैं। सो, इस उम्र के बच्चों की जो सबसे इम्पॉर्टेंट नीड है वो है लव एंड कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस तभी आता है जब वो उन कैरेक्टर को समझ सकें और उनको अपने साथ रिलेट कर सकें। अब ऐसे कैरेक्टर्स बिल्कुल भी नहीं बनाने चाहिए जिसको देखने के बाद बच्चों के अंदर कोई नेगेटिव फीलिंग हो। नेगेटिव फीलिंग में सैडनेस हो सकता है, फियर हो सकता है, एंजाइटी हो सकती है, वरीनेस हो सकती है। सो कैरेक्टर्स या हम थीम जब चूज़ कर रहे होते हैं, they should be happy and joyful themes, जिससे बच्चे अपने आप को रिलेट करें और एक्साइटमेंट में उसे बार बार देख सकें। कैरेक्टर्स जो हैं वो सिंसियर हों, क्रेडिबल हों, उनके अंदर एनर्जी हो, उनके अंदर एक्साइटमेंट हो जो बच्चों के अंदर होती है, क्योंकि बच्चे भी इंजॉयमेंट करते हैं, आप बच्चे भी इंजॉय करते हैं, उनके अंदर भी डायनामिज्म होता है और एक ज़बरदस्त किस्म की एनर्जी मौजूद होती है और वो क्रेडिबल होते हैं, वो जो बोल रहे होते हैं सच बोल रहे होते हैं। सो, हमारे पास Personified Characters के अंदर मल्टीपल चीज़ें आती हैं जो किताब के अंदर हम ला सकते हैं, जैसे कि पौधे, जैसे कि जानवर और मुख्तलिफ़ किस्म के ऑब्जेक्ट जो हैं जिनको हम ह्यूमन का कैरेक्टर दे देते हैं और वो तमाम कैरेक्टर जो हैं ह्यूमन की तरह एक्ट अपॉन कर रहे होते हैं और बच्चे इन कैरेक्टर्स को देख के ना सिर्फ एक्साइटेड होते हैं, एस्टॉनिश्ड होते हैं, बल्कि वो उनसे मोहब्बत करते हैं और उन्हें समझने की कोशिश करते हैं और अपनी इमेजिनेशन में उसको मल्टीप्लाई करते चले जाते हैं कि अब ये चीज़ ऐसे कर सकती है और इसके ये दोस्त हो सकते हैं और मैं भी हो सकता हूँ। सो नेक्स्ट स्लाइड तक के लिए इतना ही काफ़ी है, फिर हम आपसे दोबारा मिलेंगे। तो बेस्ट ऑफ लक।